नमस्कार दोस्तों, Caution Study के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाल ही में UPPCL TG2 का एग्जाम होने वाला है और कंप्यूटर के सेशन में पास होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, हम आपके लिए 1000 मोस्ट कंप्यूटर के क्वेश्चन करवा चुके हैं। वो वो क्वेश्चन थे जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन थे और यहाँ पर हम ITI Electrician ट्रेड के यूपीपीसीएल में पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं। तो जो भी दोस्त अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर ये क्लासेज आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए हम सीधा क्वेश्चन पर चलते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि Kit Kat fuse overhead insulator बनाए जाते हैं, तो आपको बताना है किस चीज़ को बनाए जाते हैं। तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि पोर्सलीन के बनाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है किसी चार्ज कैपेसिटर के दोनों सिरों को शॉर्ट कर दिया जाए तो क्या उत्पन्न होगा। किसी चार्ज कैपेसिटर के दोनों सिरों को शॉर्ट कर दिया जाए तो क्या उत्पन्न होगा। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्पार्किंग होगी। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एम्पियर घंटा किस राशि का मात्रक है। एम्पियर घंटा जो है किस राशि का मात्रक है, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इसमें राइट आंसर हम बताएँगे विद्युत का मात्रक होता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है बैटरी की चार्जिंग अवस्था को चेक करते हैं तो किस प्रकार से चेक करते हैं। तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे, high rate cell discharge tester से चेक करते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि लेड एसिड बैटरी के पूर्णतः आवेशन के पश्चात धनात्मक तथा ऋणात्मक प्लेट पर सक्रिय पदार्थ होते हैं। तो ये पदार्थ जो होते हैं किस चीज़ के होते हैं, तो क्या बताओगे, लेड पराक्साइड एवं शुद्ध लेड होते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पदार्थ अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं। जो पदार्थ होते हैं वो अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं, तो इसे क्या कहते हैं। तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि इलेक्ट्रोलाइसिस कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से किस पदार्थ का अस्थायी सूचक नहीं बना सकते। निम्नलिखित में से किस पदार्थ का अस्थायी सूचक नहीं बना सकते हैं, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो 67 में राइट आंसर बताओगे नर्म लोहा का होता है, तो नर्म लोहा का अस्थायी सूचक नहीं बना सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि जो ट्रांसफार्मर कम वोल्टेज को अधिक वोल्टेज कर देते हैं उसे क्या कहते हैं। जो जो भी ट्रांसफार्मर होता है कम वोल्टेज को अधिक में बदल रहा है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, कहोगे स्टेप अप ट्रांसफार्मर कहते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए वाला। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि रोटेटिंग मशीनों में प्रेरित ईएमएफ किस प्रकार की होती है। तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि वर्किंग फ्लक्स फाई से 90 अंश लैग करता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, अल्टरनेटर में डैम्पर बाइंडिंग के प्रयोग से क्या उत्पन्न होता है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि हंटिंग समाप्त हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये मेरा चैनल है, इस चैनल को जो है Caution Study By ALOK SIR, इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि ट्रांसफार्मर का क्रोड बना होता है तो किस पदार्थ का बना होता है? इसमें राइट आंसर आपको बताना है। तो बताओगे सिलिकॉन स्टील का बना होता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सिंक्रोनाइजिंग तीन फेज अल्टरनेटर की करनी है तो लैप विधि कौन सी अपनानी चाहिए? तो लैप विधि कौन सी अपनानी चाहिए? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे कि इसमें देखिए पहला भी ऑप्शन सही है, वो दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, अर्थात उपर्युक्त सभी सही हो जाएगा। दोस्तों जहाँ पर उपर्युक्त सभी दिया गया होगा लगभग लगभग वही आंसर नब्बे परसेंट वही आंसर सही होता है। तो उपर्युक्त सभी पर टिक करने हैं। और यहाँ पर पहला भी है तो एक डार्क दो ब्राइट लैंप विधि ये भी सही है, ब्राइट लैंप विधि ये भी सही है, डार्क लैंप विधि ये भी सही है, अर्थात उपर्युक्त सभी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि फील्ड एक्साइटेशन बढ़ाने के लिए रियोस्टेट को जोड़ा जाता है तो किस प्रकार से जोड़ा जाता है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि अल्टरनेटर के सर्किट में जोड़ा जाता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि शून्य भार पर प्रचलित मोटर में अचानक उत्तेजन समाप्त होने पर क्या उत्पन्न होगा? तो क्या उत्पन्न होगा? तो इसमें राइट आंसर बताना है कि मोटर रुक जाएगी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि गलत संयोजन के कारण किसी पंप मोटर के घूमने की दिशा गलत है, आप इस दोष को कैसे ज्ञात करेंगे? तो इस, इस दोष को कैसे ज्ञात करते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे कि पंप से पानी नहीं आता है, इस प्रकार से हम जान जाएँगे, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि वेब बाइंडिंग में परिणाम पिच होना चाहिए तो कितना होना चाहिए? वेब बाइंडिंग में परिणाम पिच लगभग कितना होना चाहिए? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि पृष्ठ पिच और अग्र पिच के अंतर के होने चाहिए, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है कि जब प्रदीप्त लैंप के प्रत्येक सिरे पर कालापन है तो संभवतः इसका अर्थ है कि, तो इसका अर्थ क्या है आपको ये बताना है। तो कहोगे इसका अर्थ है स्टार्टर अनुचित रूप से कार्य कर रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि धारा में रिपल बढ़ाने से क्या होगा? धारा में रिपल बढ़ाने से क्या उत्पन्न होगा? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? धारा का एसी घटक बढ़ता है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं तो रोटरी कन्वर्टर प्रारंभ किया जाता है, जो रोटरी कन्वर्टर होता है वो प्रारंभ किया जाता है तो किस प्रकार से, तो आपको राइट आंसर इसमें बताना है। तो बताओगे उपर्युक्त सभी, जैसा कि यहाँ पर एसी व डीसी साइड से ये भी सही है, डीसी साइड से केवल एसी साइड से, तो यहाँ पर दोस्तों क्या हो जाएगा उपर्युक्त सभी, सभी प्रकार से हम लोग ज्ञात कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सब स्टेशनों पर प्रयुक्त किए जाते हैं, सब स्टेशनों पर क्या प्रयुक्त किए जाते हैं? तो बताओगे कि air blaster circuit breaker, air circuit breaker, oil circuit breaker, उपर्युक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि three three phase secondary distribution line होती है तो आ, कितने तक होती हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, 440 वोल्ट होती है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, अर्थात यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आईसी का पूरा नाम आपको बताना है, तो आईसी का पूरा नाम क्या होता है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे इंटीग्रेटेड परिपथ होता है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जिसे हम इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं। अर्थात ये हम दोस्तों हमारा चैनल है, चैनल को ध्यान दीजिए, Caution study by ALOK SIR. अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि तापन का वह विधि जिसमें पदार्थ के तापन हेतु पदार्थ में धारा प्रवाहित होती है, तो किस प्रकार का तापन होता है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि प्रत्यक्ष प्रतिरोध तापन होता है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि इंसुलेशन चेक करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो इंसुलेशन चेक करने के लिए क्या चीज़ प्रयुक्त करते हैं? तो इसमें राइट आंसर आपको बताना है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौरा, तो इसमें कहोगे मेगर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से किस यंत्र में मापन के समय अधिकतम पावर व्यय होगी होती है? तो किसमें होती है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि हार्ट वायर इंस्ट्रूमेंट में होती है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि रोटरी कन्वर्टर का प्रयोग किया जाता है, तो रोटरी कन्वर्टर का प्रयोग करते हैं तो किसमें करते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि उपर्युक्त दोनों सही है, आप ऊपर के दोनों, ये वाला ये वाला, मतलब डीसी को एसी में या एसी को डीसी में बदलते हैं, इसे हम रोटरी कन्वर्टर कहते हैं, और अर्थात उपर्युक्त दोनों ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि थ्री फेज मोटर में बाइंडिंग की जाती है, तो थ्री फेज मोटर में किस प्रकार की बाइंडिंग की जाती है? तो इसमें राइट आंसर आप लोग क्या बताओगे कि उपर्युक्त सभी सही है, चेन बाइंडिंग, कास्टेंट बाइंडिंग और बास्केट बाइंडिंग, अर्थात उपर्युक्त सभी सब सही है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है सामान्य रूप से किस मोटर की गति 300 आरपीएम से अधिक होती है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि यूनिवर्सल जो मोटर होती है इनकी गति 3000 आरपीएम से अधिक होती है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। दोस्तों Caution study by ALOK sir, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सीरीज मोटर की फील्ड बाइंडिंग को पर, का प्रतिरोध आर्मेचर से अधिक होगा, कम होगा, समान होगा, इसमें कौन सा आंसर सही है आपको ये बताना है। तो इसमें कहे, कहोगे कि अधिक होती है, सीरीज मोटर की बाइंडिंग आर्मेचर बाइंडिंग से अधिक होती है, आ, मतलब बाइंडिंग का जो प्रतिरोध होता है वो आर्मेचर से अधिक होता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कंड्यूट बाइंडिंग में पाइप में चूड़ी डालने हेतु तो क्या उत्पन्न होता है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? उपर्युक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। कंड्यूट डाई काम में आती है, पाइप रिंच काम में आती है, पाइप वाइस काम में आती है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एम्पियर का नियम हम किससे ज्ञात करते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ओवरहेड लाइनों में धारा की दिशा से ज्ञात करते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं, एक जनरेटर में शून्य लोड वोल्टेज 230 वोल्ट तथा रेटेड वोल्टेज 200 200 वोल्ट है, वोल्टेज रेगुलेशन होगा तो वोल्टेज रेगुलेशन कितना होगा? तो इसका आंसर आपको बताना है। तो इसमें क्या बताओगे कि पाँच परसेंट होता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं, सॉरी दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, दस हो जाएगा, दस प्रतिशत होगा, प्रतिशत में कह रहा है। तो अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि 50 हर्ट्ज की तुलना में 400 हर्ट्ज पर वोल्टेज ड्रॉप को कम करने के लिए कदम उठाना पड़ेगा। तो कौन सा कदम उठाना पड़ेगा? तो इसमें क्या बताओगे, विभिन्न फेजों के को कंडक्टरों के पास रखेंगे, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अल्टरनेटर का रोटर एक स्थान पर आसिलेट नहीं हो, इसके लिए की जाती है। तो इसके लिए क्या की जाती है? तो इसका राइट आंसर आपको बताना है, बताओगे डैम्पिंग बाइंडिंग की जाती है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है शून्य भार पर प्रचलित अल्टरनेटर के प्रथम चालक को दी गई शक्ति द्वारा हम लोग ज्ञात करते हैं। तो क्या कैसे ज्ञात करते हैं? तो बताओगे शून्य भार पर होने वाली समस्त हानियाँ की पूर्ति होती है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सीलिंग फैन की साइज मापते हैं, तो सीलिंग फैन की साइज किस प्रकार से मापते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि ब्लेड के ब्लेड के छोर से ब्लेड की लंबाई को दुगना करके ज्ञात करते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ज्ञात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रनिंग बाइंडिंग व स्टार्टिंग बाइंडिंग अधिकतर की जाती है, तो किस प्रकार से की जाती है? आपको इसका आंसर बताना है। तो बताओगे उपर्युक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। Capacitor start capacitor run motor में सही है, कैपेसिटर परमानेंट मोटर में, स्लिप फेज मोटर में, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि संचरण लाइन में झोल आने का कारण क्या है? तो संचरण लाइन में झोल आने का कारण क्या है? तो इसमें राइट आंसर क्या आप बताओगे कि उपर्युक्त सभी सब सही, अर्थात दो खंभों के मध्य दूरी आई होती है, चालक का तनाव टी होती है, चालक प्रति यूनिट लंबाई का भार ये भी सही है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि डीसी जनरेटर की पुली एक दशमलव पाँच मिनट में इक्कीस सौ चक्कर लगाती है तो कुल आरपीएम होंगे, तो कुल आरपीएम कितना होगा? तो आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका आंसर क्या बताओगे कि चौदह सौ हो जाएगी, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सेलों को सीरीज में जोड़ा जाता है, तो सेलों को किसमें जोड़ा जाता है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे, मतलब सेलों को अगर सीरीज में जोड़ा जाता है तो किस लिए जोड़ा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या बताओगे, आउटपुट वोल्टेज बढ़ाने के लिए जोड़ा जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपको होमवर्क के लिए दिया जा रहा है। क्वेश्चन कह रहा है अस्थायी चालकों में खंभे की लकड़ी के खंभे प्रयोग करते समय विस्तार का मान कृतक से अधिक नहीं होना चाहिए। तो आपको ये बताना है कि किस किसके किसके बीच में होना चाहिए, इसमें, इसका जो राइट आंसर है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों इसी के साथ में इस सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं, अगले सेशन में पुनः मिलेंगे। नमस्कार।